Hello everyone, good morning, welcome to Knowledge Mall. और आज की वीडियो में daily current affairs की सीरीज़ में हम लोग 15 November 2022 में जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं उन्हें हम लोग देखेंगे, जो कि आपको आने वाले जितने भी competitive exam हैं उन सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और हाँ, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। क्वेश्चन है पहला कि वर्ष 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन बी, श्री शरत कमल अचंता को। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार पिछले चार वर्षों की अवधि में किसी खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। वर्ष 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार शरत कमल अचंता, जो कि टेबल टेनिस से संबंधित हैं, उनको दिया जाएगा। युवा कार्य और खेल मंत्रालय ने वर्ष 2022 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा 14 November 2022 को की। पुरस्कार विजेता 30 November 2022 राष्ट्रपति भवन में एक विशेष समारोह में भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिया जाएगा। वर्ष 2022 में कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किए जाएंगे? आंसर है ऑप्शन सी, 25 खिलाड़ियों को। खेलकूद और गेम्स में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए 25 खिलाड़ी दो खिलाड़ी को 2022 के अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी 2022 किसे प्रदान किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन डी, गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर। इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में समग्र शीर्ष प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी दी जाती है। खेलकूद और गेम्स में उत्कृष्ट कोच के लिए वर्ष 2022 के द्रोणाचार्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी को। जीवनजोत सिंह तेजा, मोहम्मद अली कमर, सुश्री सुमा सिद्धार्थ सिरूर को और इसके साथ श्री सुजीत मान को भी, चार लोगों को द्रोणाचार्य पुरस्कार <clears throat> सॉरी द्रोणाचार्य पुरस्कार खेलकूद और गेम्स में लगातार उत्कृष्ट और सराहनीय कार्य करने वाले और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में खिलाड़ियों को उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए सक्षम बनाने वाले कोचों को दिया जाता है। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या के मामले में निम्न में से किसे हाल ही में तमिलनाडु की जेलों से रिहा कर दिया गया?
आंसर है ऑप्शन ए नलिनी श्रीहरन को। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के हत्या के दोषी नलिनी श्रीहरन वेल्लोर जेल से 12 नवंबर को रिहा कर दिया गया है। नलिनी के अलावा पांच अन्य को रिहा कर दिया गया है। उसमें आर पी रविचंद्रन, नलिनी के पति वी श्रीहरन उर्फ मुरुगन, संतन, रॉबर्ट पायस और जयकुमार शामिल हैं, जिसमें श्रीहरन, संतन, रॉबर्ट और जयकुमार श्रीलंकाई नागरिक हैं। निम्नलिखित में से किसे प्रसार भारती का सीईओ नियुक्त किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी गौरव द्विवेदी को। छत्तीसगढ़ कैडर के उन्नीस सौ पंचानवे बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी श्री गौरव द्विवेदी को पाँच साल की अवधि के लिए प्रसार भारती में कार्यकारी सदस्य मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। भारत के तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की शुरुआत किस राज्य में 20 से 28 नवंबर 2022 को होने जा रहा है? आंसर है ऑप्शन ए गोवा में। जनजातीय गौरव दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी 15 नवंबर को। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने बिहार के किस नदी पर 1.5 किलोमीटर लंबे दो लेन के एलिवेटेड आरसीसी पुल का शिलान्यास किया? आंसर है इसका ऑप्शन सी सोन नदी पर। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने बिहार के रोहतास में सोन नदी पर पंडुका के पास बनने वाले 1.5 किलोमीटर लंबे दो लेन के एलिवेटेड आरसीसी पुल का शिलान्यास किया। इसके निर्माण पर 210 करोड़ रुपए की लागत आने की संभावना है। निम्न में से किसे स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? आंसर है ऑप्शन ए नताशा पर्क मूसर को। उदारवादी नेता नताशा पर्क मूसर यूरोपीय देश स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई है। स्लोवेनिया में नताशा से पहले किसी भी महिला को राष्ट्रपति बनने का सौभाग्य नहीं मिल सका था। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 में किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया? आंसर है option A Sam Curran sorry Curran England के। ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में खेले गए फाइनल मैच में पाकिस्तान के एक सौ सैंतीस रन के जवाब में इंग्लैंड ने पाँच विकेट खोकर 19 ओवर में 138 रन बनाकर दूसरी बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता, जिसमें कि player of the tournament award England के खिलाड़ी सैम करन को दिया गया।
हाल ही में किसने इंडिया डूडल फॉर गूगल 2022 का कॉन्टेस्ट जीता है? आंसर है इसका ऑप्शन डी श्लोक मुखर्जी। हाल ही में गूगल ने गूगल फॉर डूडल 2022 प्रतियोगिता के विजेता की घोषणा की। इस वर्ष कोलकाता के श्लोक मुखर्जी को उनके प्रेरक डूडल के लिए India on the centre stage शीर्षक से भारत के लिए विजेता घोषित किया गया है। पुस्तक द लिविंग माउंटेन के लेखक कौन हैं? आंसर है ऑप्शन सी अमिताभ घोष। हाल ही में mother tongue survey of India का आयोजन किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? आंसर है ऑप्शन सी केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में mother tongue survey of India को पूरा किया है। भारत में मातृभाषा के बारे में डेटा एकत्र करने के लिए mother tongue survey of India परियोजना को चलाया जाता है। इसके तहत भाषाओं की विशेषता के बारे में भी जानकारी एकत्र की जाती है। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ट्वेंटी के नेताओं के सत्रहवें शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए 14 से 16 नवंबर 2022 को किस देश की यात्रा करेंगे? आंसर है इसका ऑप्शन बी इंडोनेशिया की। इंडोनेशिया की अध्यक्षता में होने वाले जी ट्वेंटी के नेताओं के सत्रहवें शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 14 से 16 नवंबर 2022 के दौरान इंडोनेशिया के बाली की यात्रा पर रहेंगे। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो बाली शिखर सम्मेलन के समापन समारोह में भारत को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता सौंपेंगे। भारत आधिकारिक तौर पर 1 दिसंबर 2022 से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण करेगा। तो ये थे daily current affairs में 15 क्वेश्चन का एमसीक्यू टेस्ट। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।